Assalam Simplement अब्राजरी विस्टिश害 लेशनदे अर्म भाई upने हो तो में अचा व्लिडोर हैこちら शवथob aus टूरर करिकज्ड में ऐसम के commit मेरे साथ बीज़ शूब्रास पाल भाई on से लेक्टर बनाया गया उसके बाद उनको यहां पर यहां बात यह आती है मेरे ख्याल में इस टाइम पर आपको के साथ रद्धो बदल नहीं करना चाहिए क्योंकि आगे आपके क्या नाम है आ रहे हैं अस्ट्रेलिया की सीरिस ठीक है इन्होंने बाबराजम को क्या बना दिया अभी यंग लड़का है अभी मेरे ख्याल में इसको पॉलिश होने की अब दिया हम तो यही कर सकते हैं कि चलें वह अच्छा प्रफॉर्म करेंगा बैटिंग में तो नोड़ाट अच्छा प्रफॉर्म कर रहा था अब देखना है कि उसके अदर कैप्टैंसी स्केल्स कितने हैं कि तरीके से टीम को लेकर चाल सकता है आप शोयब मली के बार में क प्रेमियर लिग बीपील उठालें उसमें शुय मलीक साब लाजमी होते हैं और परफॉर्म भी करते हैं और बहुत यह साब को मेरे ख्याल से टीम में होना चाहिए था तो यह जिन निव प्लेयर टीम में इनके बार में कहाने से नहीं जैसे यह जो कल परसुर्ट टीम आई ह है इसके अंदर मैं देख रहा था तो मुझे सब भी निव प्लेयर लगे हैं कोई भी मुझे ना ऐसा प्लेयर नहीं लगा जो एक्सपीरियंस बेस प्लेयर हूं या जिनका कोई एक्सपीरियंस हो शुए मलक साब थे अब उनको भी ड्रॉप कर दिया सरफराज हैं मत को भी सब्सक्राइब लेकर आ रहे हैं इसके लावा तीन ने प्लेयर दिनों ने डाल दिगा है उस्मान कादिर उसके बाद आपका कुछदिल शाह और एक को रहा है मुसा फानशाइड दो इसमें से जो बॉलर्स डाले हैं बालर्स डाले नहोंने उसके लावा तो परफॉब किया तो मुझे लगता है ये फैवरिजम है थोड़ा सा इसके अंदर मुसा खान फास्ट बॉलर है यंग यंग फून है देखते हैं कैसा परफॉर्म करता है यह साथ साथ इसमें अब वकारजुन उनसाब का भी ना रोल बहुत जादा होगा क्यूंकि अगर देखा जाए तो आप उनकी उपर जादा जिम्हेंदार हैं क्यूंकि यह आप लेके जा रहे हैं चार से पांच फास्ट बॉलर्स के साथ जा रहे हैं और स्पिन बॉलिंग डि जाए इस तफ़ा फिर से दुबारा टीम में क्यों डाल लिया गया है उसके लाव फखर जमान फखर जमान की एक इनिंग्स उन्होंने एक सेंचरी मारी थी 2017 में चैंपिन जितवा दी थी उसके बाद से लेकि अभी 2019 का तम होने को आ गया भाई अभी तक वह टीम में क्या कर आधा आधा है वहां पर पश्त बॉल İक जाने चाहिए लेकिन आधा असन अली को इन्होंने चलो ठीक स्रिलंकन इत्रोप कर दी सरिलंकन सीरिस में समझता हो कि इनको इसमें द्रौक्त करना चाहिए था क्यूंकि वह पेस हो गता है उनके पास स्पीड भी तो आप अधू के में फटम होनी अभी पाकिस्तान ने जैसे एक टो टेस्ट जो कहलें सर्फराज एमेद की टेम को इतना अच्छा पूरी आप्शन नहीं है क्योंकि वह प्रॉपर टेस्ट में इंडे में अच्छा प्रफॉर्म किया वा है उन्होंने पहले के वी की वी तो मेरे ख्याल से और यूनस खान से जादा यह अपने बहुत अजीब से स्टेटमेंट मुझे दे दिया इस बारे में मैं क्या कह सकता हूं क्योंकि मिस्पाउलक की अपने सब्सक्राइब करेंगे अगर आने वाले सालों में उमीद करते हैं कि अच्छा प्रफॉर्म करें और क्या पता आगे चले अच्छा कुसानाब से कि आप बाबर आजम में कहीं विराट कुली दिखते हैं यार यह यह बात करके ना हम उस बंदे की के अंदर जो विल पावर होत अगर कुछ करना चाहता भी है तो वह चीज़ा मार देते हैं जब कंपैरिशन आ जाता है ना इंसान के अंदर कि अच्छा मुझे इसके साथ पर रहे हैं तो फिर इंसान ना वह में काम कर देता है तो पाकिस्तान सुपर लिए उसने किस साथ तक फाइदा दिया पाकिस्तान पाकिस्तान में पाकिस्तान के अंदर भी अब इसके सारे मैचिस आने लग जा रहे हैं पाकिस्तान में इस अधर आना शुरू हो जाए और पीएसल की जान तक बात है तो आप देख सकते हैं आपके सामने ही है है 2016 में जब से स्टार्ट हुआ था तो कितने कितने नाम उसमें से निकले शादाब कान से लेकि असन अली यह सब पीएसल की है एक लड़का था इप्तिसाम पिशावर जलमी का स्पिन बॉलर वह कितना अच्छा पाकिस्तानी टीम के लिए टैलेंट निकले तो इस सही है कि आपके पास ना मुतबादिल प्लेयर पड़ा हुए आपके बास ना सब्सक्राइब प्लेयर उसका पड़ा हुए जैसे अब अफीज शुय मलेक शाहिद अफ्रीदी अब जो पिछली जेनरेशन के प्लेयर से जिन्हों ने डेब्यू किया था अपना 90 में अब वो बिल्कु अब पाकिस्तानी बात की जाती हैं तो होती रही है आप इम्रान तायर की आपके सामने के वो बंदा एक उस टाइम खेल था जब यह सकलें मुश्टाक वगरार और यह लोग पाकिस्तानी टीम बात करके वह बहुत अच्छा लगा आपसे बात करकर अगे इस तरह के पोड का सते रहेंगे थैंक्यू सब्सक्राइब अला फहला प। अला फिद्ड हला फिस अब्सक्राइब